नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका only news nation के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं आपके साथ साक्षी पांडे। आपको बता दें, अमित शाह और modi की रणनीति जिस तरह से पिछले कई वर्षों में भारत में देखने को मिली है और जिसके बाद से ऐसा कहा गया है कि अमित शाह की जो राजनीतिक बुद्धि है चाणक्य वाली, वो किसी भी खेमे में कामयाब शामिल होती है। और आपको बता दूं कि किस तरह से वोट बैंक ट्रांसफर करना और अचानक से जिस तरह से नई रणनीति और नए तरीके से वो अभ्यास करते हैं, उसको लेकर खासा चर्चा राजनीतिक गलियारों में देखने को मिलता है। आपको बता दो, अब देखा जा रहा है कि किस तरह से modi और शाह साउथ में भी बड़ा एक्शन लेने जा रहे हैं, जिसके बाद से ओवैसी के होश ठिकाने लग गए। ऐसा कहा जा रहा है कि हैदराबाद में अमित शाह ने जो अभी मशहूर एक्टर से मीटिंग की है, उसके बाद से ये खबर चल रही है कि वो अगले मुख्यमंत्री हो सकते हैं। हैदराबाद तेलंगाना में जो मीटिंग की गई है अमित शाह के द्वारा, उसके बाद से कई सवाल खड़े हो रहे हैं। क्या है पूरा मामला, आपको इस वीडियो में दिखाएंगे और बड़े खुलासे करेंगे, लेकिन उससे पहले आप सभी की प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में चाहती हूं। आपको बता दूं कि अमित शाह ने अपने ट्विटर पर शेयर किए तस्वीरों, उन्होंने बताया कि जूनियर एनटीआर के साथ अच्छी मुलाकात रही, बहुत अच्छी बातचीत हुई। शाह ने ट्वीट में लिखा, एक बहुत ही प्रभावशाली प्रतिभाशाली अभिनेता और तेलुगु सिनेमा के रत्न जूनियर एनटीआर के साथ हैदराबाद में अच्छी बातचीत हुई। आपको बता दें, जूनियर एनटीआर ने इस ट्वीट की प्रतिक्रिया में अमित शाह का धन्यवाद दिया और बताया कि उनको गृह मंत्री से मिलकर बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा। तो आप देख सकते हैं पीछे तस्वीरों में कि किस तरह से मुलाकात रही। और आपको बता दें कि जूनियर एनटीआर साउथ के मशहूर हीरो में से एक है। उन्होंने हाल में आरआरआर जैसी सुपरहिट फिल्में की हैं। इसके अलावा वो धार्मिक वेशभूषा के कारण भी हमेशा चर्चा में रहते हैं। तेलंगाना चुनाव को नजदीक देख लोग अमित शाह के साथ उनकी तस्वीरों पर अलग-अलग प्रतिक्रिया दे रहे हैं। वहीं साझा तस्वीरों को धड़ाधड़ लाइक भी मिल रहे हैं। खबर लिखने तक शाह द्वारा शेयर तस्वीरों को पैंसठ हजार से ज्यादा लोग लाइक कर चुके हैं। इस वीडियो को आपको बता दूं, इस फोटो को, और कुछ लोग एनटीआर की सभ्यता देख उनकी तारीफ कर रहे हैं। उन्हें तेलुगु सिनेमा और भारतीय सिनेमा का सितारा कहा जा रहा है। जय एनटीआर, जय एनटीआर लिख रहे हैं लोग। वहीं कुछ लोग इसे राजनीति से भी जोड़कर देख रहे हैं। यूजर हैरानी से पूछ रहे हैं कि क्या जूनियर एनटीआर के राजनीति में आने का कोई चांस है। कुछ लोगों का कहना है कि एनटीआर की सभ्यता देख उनकी तारीफ जिस तरह से की जा रही है और ये पूछा जा रहा है कि क्या राजनीति में आ सकते हैं एनटीआर और अगले मुख्यमंत्री बन सकते हैं, ये पूछा जा रहा है यूजर्स के द्वारा और अलग-अलग तरह की प्रतिक्रिया देखने को मिल रही है। आपको बता दें, एक यूजर ने कहा है कि ये तो बस अभी शुरुआत है, ये आदमी हमारी उम्मीदों से भी ऊंचा उड़ान भरेगा। आपको बता दें, अगले यूजर करण लिखते हैं, एक शेर दूसरे शेर से मिल रहा है। उल्लेखनीय है कि जूनियर एनटीआर, आपको बता दूं कि डी टीडीपी संस्थापक दिवंगत एनटी राम राव के पोते हैं। आखिरी बार वो चुनाव के समय 2009 में सक्रिय देखे गए थे। इसके बाद उन्होंने राजनीति से दूरी बना ली थी, लेकिन अब अमित शाह से उनकी मुलाकात के बाद लोगों को लग रहा है कि उनके आने वाले समय में bjp के साथ देखने को उनकी तस्वीरें मिल सकती हैं। लेकिन जिस तरह से अब लोगों का पूछना है कि ओवैसी को बड़ा झटका लग सकता है, क्योंकि तेलंगाना में जिस तरह से हैदराबाद जो कि योग जो कि ओवैसी का गढ़ माना जाता है, ऐसा कहा जा रहा है कि अमित शाह और modi कहीं ना कहीं बड़ा झटका ओवैसी को देने वाले हैं और सुपड़ा साफ करने का पूरा इरादा अमित शाह और modi की है, क्योंकि 2009 के बाद से अचानक इतने सालों बाद जूनियर एनटीआर का जिस तरह से अमित शाह से मिलना, और ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, अब लोग इसे राजनीति से जोड़कर देख रहे हैं और कहीं ना कहीं सवाल पूछ रहे हैं कि क्या जल्द ही जूनियर एनटीआर बन सकते हैं मुख्यमंत्री। आपको बता दें, ये पूछा जा, जा रहा है साउथ में अब ये खबरें देखने को मिल रही हैं कि क्या जूनियर एनटीआर मुख्यमंत्री बन सकते हैं। आप जो दर्शक इस वीडियो को देख रहे हैं, इस वीडियो में कमेंट करके तुरंत बताइए आपको क्या लगता है कि जिस तरह से देखने को मिल रही है ये खबरें, उसके बाद से आपको क्या लगता है कि जूनियर एनटीआर अगले मुख्यमंत्री हो सकते हैं या राजनीति में आने की उनकी बड़ी रणनीति हो सकती है, क्योंकि अमित शाह जो भी चाल चलते हैं उसके पीछे कोई ना कोई बड़ा खुलासा देखने को मिलता है। अमित शाह कभी भी बिना किसी प्रूफ के, बिना किसी बात के कोई भी फैसला नहीं लेते, ये कहा जाता है। और अब जिस तरह से आरआरआर में काम कर चुके हैं जूनियर एनटीआर, ये कहा जा रहा है कि किस तरह से, आपको बता दें अमित शाह ने जिस तरह से ट्वीट भी किया है, had a good interaction with a very talented actor and the gem of our Telugu cinema junior NTR in Hyderabad, जिस तरह से देखने को मिला है। और धार्मिक वेशभूषा की अगर मैं बात करूं, जिस पे खासा ध्यान दे रहा जा रहा है कि अक्सर धार्मिक वेशभूषा के कारण हमेशा चर्चा में रहते हैं जूनियर एनटीआर, तो इसके वजह से भी देखकर मिल रहा है ये। और कुछ यूजर्स ने ये भी लिखा है, oh my god, is there any chance of junior NTR come into politics. तो लोग काफी पसंद कर रहे हैं जूनियर एनटीआर को। अरुण सिंह ने कहा अगले मुख्यमंत्री जूनियर एनटीआर, हैशटैग इस तरह से चल रही है खबरें। और आपको बता दूं उसके बाद से ये बातें पूछी जा रही हैं। आप सभी लोग बताएं कमेंट करके कि 2009 के बाद सक-, नौ, 2009 में सक्रिय देखने को मिले थे, उसके बाद से अब जाके 2022 में सक्रियता देखने को मिली है। और अमित शाह ने बिहार में जो बड़ी रणनीति खेली थी, असम में, और जिस तरह से हर जगह बंगाल की चाहे मैं सीटों के हेरफेर की बात करूं, अब ऐसा कहा जा रहा है कि ओवैसी को बड़ा झटका दे सकते हैं अमित शाह। सुपड़ा साफ करने की बात कही जा रही है कहीं ना कहीं हैदराबाद में भी। इसके बाद से अब ओवैसी की क्या अगली चाल होगी या अमित शाह क्या बड़ा खेला खेलने वाले हैं, क्योंकि जिस तरह से चुनाव नजदीक है साउथ में, अब ये जो दावपेच लड़ा जा रहा है उसके बाद से कुछ बड़ा एक्शन ले सकती है modi और अमित शाह की सरकार। तेलंगाना में भी इसे चीज से जोड़ के देखा जा रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं इसके पीछे बड़ी राजनीति है और अमित शाह कोई भी चाल ऐसे नहीं चलते हैं। जिस तरह से बिहार की राजनीति में उलटफेर देखने को मिला है, उसके बाद से लोग अब साउथ को लेके भी सवाल खड़े कर रहे हैं कि कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक हर जगह अमित शाह अपनी चाल चलने में कामयाब हैं, तो क्या साउथ में भी ये देखने को मिल सकता है? क्योंकि ये खबर अब बड़ी आ रही है और अमित शाह ने जिस तरह से ट्वीट करके इसकी तारीफ की है और उस पर जूनियर एनटीआर ने भी प्रतिक्रिया दी है। अब लोग जिस तरह से ये फोटो को लाइक कर रहे हैं और कमेंट को हैशटैग करके वायरल किया जा रहा है, टैग करके चलाया जा रहा है, उसके बाद से खबरें कुछ और ही नजर आ रही है। आप सभी दर्शक कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें। आपको भी क्या लगता है जूनियर एनटीआर politics में आ सकते हैं और अगले मुख्यमंत्री का बड़ा चेहरा देखने को मिल सकता है, क्योंकि लोगों का खासा पसंदीदा चेहरा है ये, और क्या बड़ा एक्शन हो सकता है अमित शाह का, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अपनी प्रतिक्रिया अभी के अभी आप बताएं। और अगर आपको लगता है कि कोई और मुद्दा या अमित शाह की अगली चाल 2024 को लेके क्या हो सकती है, तो कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और देखते रहें only news nation. बहुत बहुत धन्यवाद।